टेक्निकल और एजुकेशनल वीडियोज़ देखने के लिए सब्सक्राइब करें हमारे चैनल को और हमारे वीडियो सबसे पहले देखने के लिए बेल आइकन को ऑल पर सेलेक्ट करें।
हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे यूट्यूब चैनल पर। दोस्तों आज हम बात करेंगे एक नई अप्रेंटिस रिक्रूटमेंट के बारे में, जो दोस्तों हिंदुस्तान कॉपर लिमिटेड की तरफ से आई हुई है, यानी दोस्तों HCL की तरफ से ये अप्रेंटिस की रिक्रूटमेंट आई हुई है। दोस्तों आज इसके बारे में हम पूरे डिटेल से बात करेंगे, तो इस वीडियो के एंड तक जरूर से देखिएगा। यदि दोस्तों आपको वीडियो अच्छी लगे तो वीडियो को लाइक कर दीजिएगा और आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें। तो अगर दोस्तों इसके बारे में हम बात कर ली जाए तो दोस्तों आपका जो अप्रेंटिस है आपका आईटीआई वाले स्टूडेंट्स के लिए आया हुआ है। साथ ही साथ दोस्तों यहाँ पर टेंथ और ट्वेल्थ यदि आपका है तभी आप इसके लिए अप्लाई कर सकते हैं। इसके बारे में हम बात करेंगे। तो यहाँ पर अगर दोस्तों यहाँ पर ट्रेड वगैरह के बारे में बात किया तो यहाँ पर पहले नंबर पे है मेट माइंस। तो यहाँ पर आपका दोस्तों ध्यान रखने वाली ये बात है कि इसमें आपका जो अप्रेंटिस की जो पीरियड है वो आपका तीन वर्ष का होगा और ये जो ब्लास्टर माइंस है यहाँ पर आपका दो वर्ष का होगा। और यहाँ पर कुछ इस प्रकार से सीट वगैरह दी गई दोस्तों। टोटल साठ पोस्ट यहाँ पर है, सौ पोस्ट यहाँ पर है। इसके लिए दोस्तों अगर क्वालिफिकेशन की बात की जाए तो यहाँ पर आपका टेंथ या फिर आपका ट्वेल्थ होना चाहिए, टेन प्लस टू। यहाँ पर दोस्तों कोई भी आपका टेक्निकल क्वालिफिकेशन नहीं मांगा है, मतलब यहाँ पर आपका आईटीआई नहीं होगा तभी आप इसके लिए अप्लाई कर सकते हैं इन दो ट्रेड के लिए। और आगे दोस्तों अगर बात की जाए यहाँ पर diesel mechanic, fitter, turner, welder कुछ इस प्रकार दोस्तों यहाँ पर दिए गए हैं। Electrician, electronic mechanic, draughtsman civil, draughtsman mechanical. तो यहाँ पर दोस्तों आपका जो अप्रेंटिस का जो पीरियड है वो आपका एक वर्ष का होगा। यहाँ पर डीजल मैकेनिक के लिए दो वर्ष का है। और यहाँ पर पोस्ट कुछ इस प्रकार से दोस्तों दस, तीस, पाँच, पच्चीस, चालीस इस प्रकार से पोस्ट दिए गए हैं। और यहाँ पर अगर दोस्तों आपका क्वालिफिकेशंस वगैरह के बारे में बात की जाए तो यहाँ पर आपका टेंथ तो होना ही चाहिए, या फिर आपका टेन प्लस टू भी होगा तो भी ठीक है। और साथ ही दोस्तों यहाँ पर टेक्निकल क्वालिफिकेशन में आपके पास दोस्तों आईटीआई होना चाहिए, तभी आप इनके लिए अप्लाई कर सकते हैं, अदरवाइज आप अप्लाई नहीं कर सकते हैं। और दोस्तों नीचे आते हैं, अगर टोटल पोस्ट के बारे में बात की जाए तो टोटल दोस्तों आपका दो सौ नब्बे पोस्ट है। दोस्तों नीचे आते हैं और यहाँ पर एज वगैरह के बारे में बात कर ली जाए, यहाँ पर क्वालिफिकेशंस वगैरह के बारे में, एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया और एज लिमिट के बारे में बात कर ली जाए तो यहाँ पर दोस्तों वो जो ब्रांच वगैरह दिखाए गए थे पहले नंबर दूसरे नंबर, उसके लिए आपके पास केवल टेंथ या फिर ट्वेल्थ होना चाहिए। और जो नीचे जो नंबर थ्री से ये जो नंबर तेरह तक है तो इनके लिए दोस्तों आपके पास आईटीआई होना चाहिए, तभी आप इसके लिए अप्लाई कर सकते हैं। और दोस्तों आगे आते हैं और बात कर ली जाए कि आपका यदि यदि आपके पास हायर क्वालिफिकेशन है, मतलब डिप्लोमा बी बीटेक वगैरह है और साथ ही आपके पास B A B S C B com है, तब भी आप इसके लिए अप्लाई नहीं कर सकते हैं। अब दोस्तों आगे आते हैं और बात कर लेते हैं यहाँ पर एज वगैरह के बारे में। तो एज दोस्तों आपका अठारह वर्ष से तीस वर्ष के बीच में होना चाहिए। जो कट ऑफ डेट है दोस्तों उस वहाँ तक आपका एज यही होना चाहिए दोस्तों। अब दोस्तों यहाँ पर आपको एज में रिलैक्सेशन भी देखने को मिल जाएगा, जैसे कि एस सी एस टी को पाँच वर्ष का, ओ बी सी को तीन वर्ष का, और जो फिजिकल हैंडीकैप पर्सन होंगे तो उनको संभवतः यहाँ पर दस वर्ष का रिलैक्सेशन दिया जाएगा। दोस्तों आगे आते हैं और यहाँ पर बात कर लेते हैं दोस्तों स्टाइपेंड के बारे में। तो स्टाइपेंड वगैरह के बारे में कुछ अभी बताया नहीं गया है, वो आपको अप्रेंटिस जो अप्रेंटिस का जो रूल होता है उसके अकॉर्डिंग आपको स्टाइपेंड दिया जाएगा। और दोस्तों यहाँ पर सिलेक्शन प्रोसेस के बारे में बात की जाए तो सिलेक्शन आपको दोस्तों प्योरली मेरिट बेस पर ही होगा। आपके दोस्तों जो भी टेंथ में या फिर आईटीआई में परसेंटेज आपके मार्क्स आए होंगे तो उसी के हिसाब से एक मेरिट लिस्ट तैयार की जाएगी। वो दोस्तों मेरिट लिस्ट इस प्रकार से तैयार की जाएगी कि आपके जो थर्टी परसेंट मार्क्स होंगे वो आपका टेंथ से कंसिडर किए जाएंगे और बाकी सेवेंटी परसेंट आपका आईटीआई से होगा।
तो उस हिसाब से दोस्तों लिस्ट बनाई जाएगी। फिर उसके बाद सेलेक्टेड कैंडिडेट्स की जो लिस्ट होगी वह जारी कर दी जाएगी, उसके बाद आपका सिलेक्शन हो जाएगा दोस्तों। साथ ही यहाँ पर आपको डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन वगैरह भी होगा। और यहाँ दोस्तों आगे आते हैं और बात कर लेते हैं आपको अप्लाई किस प्रकार से करना है। तो अप्लाई के लिए दोस्तों सबसे पहले आपका apprenticeship India dot O R G की वेबसाइट पर आपका रजिस्ट्रेशन होना जरूरी है। वहाँ पर एक यूनिक रजिस्ट्रेशन नंबर मिलता है, तो वो आपको अप्लाई करते टाइम वहाँ पर फिल करना होगा। सेकंड नंबर दोस्तों आपको क्या करना है कि हिंदुस्तान कॉपर लिमिटेड की वेबसाइट यहाँ पर दी गई है, आपको हमारे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में भी मिल जाएगी, तो आप इस वेबसाइट पर विजिट करके वहाँ पर अप्लाई कर सकते हैं दोस्तों। और आगे दोस्तों यहाँ पर कुछ जनरल इंस्ट्रक्शंस वगैरह बताए गए हैं, तो आप इनको पढ़ लीजिएगा दोस्तों। यदि आप इस पीडीएफ को डाउनलोड करना चाहते हैं तो आप हमारे टेलीग्राम चैनल को ज्वाइन कर लीजिए दोस्तों। यहाँ डिस्क्रिप्शन में इसका लिंक होगा, मैं पिन कमेंट में उसका लिंक दे दूंगा, आप वहाँ से जाकर के हमारे टेलीग्राम चैनल को ज्वाइन कर लीजिए दोस्तों। और आगे आते हैं दोस्तों, और यहाँ पर अगर बात कर ली जाए यहाँ पर इंपॉर्टेंट डेट्स के बारे में, तो आपका जो दोस्तों जो आपका स्टार्टिंग डेट है यहाँ पर अप्लाई करने का वो आपका एक सात दो हज़ार बाईस है। साथ ही साथ दोस्तों ये जो कट ऑफ डेट है एज के लिए वो आपका एक सात दो हज़ार बाईस है, हमें मतलब कि इस डेट तक आपका अट्ठारह से जो वर्ष दिया गया उसके बीच में आपका एज होना चाहिए। और दोस्तों यहाँ पर अगर क्लोजिंग डेट के बारे में बात करिए तो आपका पंद्रह सात दो हज़ार बाईस है दोस्तों। और जो शॉर्ट लिस्टेड कैंडिडेट्स की जो लिस्ट होगी आपका दस आठ दो हज़ार बाईस को पब्लिश कर दिया जाएगा। तो दोस्तों ये रही एक शॉर्ट नोटिफिकेशन दोस्तों, यदि आप इसके लिए एलिजिबल होंगे तो आप इसके लिए जरूर से अप्लाई करिएगा दोस्तों। और दोस्तों यदि आपका कोई डाउट होता है तो आप हमसे कमेंट भी करके पूछ सकते हैं दोस्तों, आपको जरूर से रिप्लाई दिया जाएगा। मिलते हैं दोस्तों अगले वीडियो में। जय हिंद।